Hello students, I am Harshita Rathore और मैं आप सबका HN ADHYAYAN पे स्वागत करती हूँ। I hope सब लोग अच्छे होंगे, सब लोगों की पढ़ाई जो है वो काफ़ी अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जो हमारा पेपर वन है उसमें काफ़ी सारे यूनिट्स को ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। I hope आप लोगों ने सभी वीडियोस को देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है then आप डेली बेसिस पे है ना एक एक वीडियोस को देखना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जल्दी से हमको अपना सिलेबस जो है वो कंप्लीट करना है। उसके बाद में हम धीरे धीरे प्रैक्टिस के टेस्ट सीरीज जो है वो भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आज का जो हमारा चैप्टर रहने वाला है उसमें हम हमारा पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट वाला जो चैप्टर है उसको शुरू करने वाले हैं, ठीक है। उसकी हमारी फर्स्ट क्लास रहने वाली है, चार से पांच क्लासेस होगी हमारी पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट जो नाइन्थ चैप्टर है हमारा पेपर वन के अंदर, उसकी चार से पांच क्लासेस होंगी। उसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो मोस्ट है ना ऐसे टॉपिक्स है जिससे हर बार क्वेश्चंस आते ही आते हैं एग्जाम में, उनको उन टॉपिक्स के बारे में तो हम स्पेशली बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो है वो भी मैं आपको सब कुछ यहाँ पे कवर करवाने के बारे में है ना ज़्यादा फोकस करूँगी, ठीक है। तो आपका जो भी चैप्टर है नाइन्थ चैप्टर वो कंप्लीट आपका यहाँ पे है ना पूरा कवर हो जाएगा, तो उसकी कोई टेंशन मत लेना आप, ठीक है। जो हमारी फर्स्ट क्लास है वो हमारी फर्स्ट क्लास रहने वाली है MDGs एंड SDGs जो गोल है उसके बारे में। आपने अगर अपना सिलेबस देखा होगा नाइन्थ चैप्टर का, तो उसमें सबसे पहला ही टॉपिक आपका दिया हुआ है MDG यानी कि millennium development goals and SDG यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है। तो हम वहीं से ही हमारी जो क्लास है, जो नाइन्थ चैप्टर है, हम वो शुरू करेंगे। और जो भी इसके जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी ना वो मैं सारी क्लासेस जो है वो यूट्यूब पे लूँगी, तो आप यूट्यूब से भी क्लासेस को चेक करते रहना। और जो चार से पाँच क्लासेस जो मेजरली जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के ऊपर होगी, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर होगी, वो मैं आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर दूंगी। लेकिन जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो आप यूट्यूब से भी चेक करते रहना कि मैं वहाँ पर भी क्या क्या वीडियोज़ बना के आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो आज की जो क्लास है वो हमारी MDG एंड SDG goals के ऊपर रहने वाली है। इंपॉर्टेंट लेक्चर है, हर बार MDG गोल और SDG जो आपके गोल्स दिए हुए हैं चैप्टर के अंदर, उससे हर बार आपको एक क्वेश्चन एटलीस्ट देखने को मिलता ही मिलता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको पक्के से कंप्लीट कर लेना क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है ना संभावना है, ठीक है। अब हम करते हैं क्लास को स्टार्ट। पीपीटी जो है वो आपकी इंग्लिश में भी है और आपकी हिंदी में भी है पीडीएफ, तो इंग्लिश और हिंदी का कुछ इशू नहीं रहने वाला है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी, ठीक है। फिर भी आपको कुछ नहीं समझ में आता है then you can ask me, ठीक है। तो अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे MDG यानी कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के बारे में, फिर हम है ना क्या करेंगे SDG गोल्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स से। MDG की फुल फॉर्म होती है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। तो आपको सबकी जो भी शॉर्ट फॉर्म्स हैं इंपॉर्टेंट है, उनके आपको फुल फॉर्म्स भी लर्न करनी है क्योंकि फुल फॉर्म से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम के अंदर। तो मिलेनियम डेवलपमेंट जो गोल्स हैं वो बेसिकली होते क्या हैं, कहाँ से शुरुआत हुई है उनकी, कितने गोल्स दिए हुए हैं इसके अंदर, ठीक है, क्या उसका इंट्रोडक्शन पार्ट है, हम सब कुछ कवर करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करते हैं कि भाई MDG गोल्स है क्या, या आखिरकार इसकी शुरुआत हुई कहाँ से है, तो इसकी जो शुरुआत है वो हुई है आपके the world leaders of United Nations, ठीक है। यूनाइटेड नेशंस के जो भी वर्ल्ड लीडर्स हैं वो न्यूयॉर्क सिटी के अंदर मिले थे, ठीक है। और न्यूयॉर्क सिटी के अंदर उन्होंने क्या किया, एक है ना कौन, एक मीटिंग हुई थी, एक समिट हुई थी, ठीक है। उस समिट के अंदर जो, जो भी आपके यूनाइटेड नेशंस के जो भी मेंबर कंट्रीज है उन्होंने मिलके इन MDG गोल्स को डिस्कवर किया था, ठीक है। और ये जो मीटिंग है वो आपकी पोस्ट 2000 के अंदर हुई थी, यानी कि जो 2000 का जो नया साल लगने वाला था उस टाइम के अंदर ये मीटिंग जो है वो चली थी। और यूनाइटेड नेशंस के जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं उन्होंने मिलकर MDG गोल्स को डिस्कवर किया था, ठीक है। ये जो मीटिंग है वो लास्ट 3 दिनों तक चली थी, 6 सितंबर से लेकर, ठीक है। फिर जो मिस्टर कोफी एनन है वो आपके यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल थे उस टाइम पे जब मीटिंग चल रही थी, तब यूनाइटेड नेशंस के जो सेक्रेटरी जनरल थे वो कौन थे, मिस्टर कोफी एनन, ठीक है। ये छोटी छोटी सी बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, कभी भी क्वेश्चन में आपसे पूछ सकते हैं ये सब कुछ, ठीक है। Now MDGs are a set of goals to be achieved by 2015 by the 191 member countries of the United Nations. उस टाइम पे यूनाइटेड नेशंस में जो 191 मेंबर कंट्रीज थे उन्होंने मिलके क्या करा, जो MDG गोल है, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स है, उनको अचीव करने के लिए अपना एक टारगेट बनाया कि हमको 2000 से 2000 के अंदर तो ये जो डिस्कवर हुए थे गोल्स, ठीक है। और इसकी टाइम पीरियड क्या रखा उन्होंने, टिल 2015, यानी कि 15 साल के लिए इन्होंने बनाए थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। 2000 से लेकर, आपको डेट पक्के से याद कर लेनी है, इस पे क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, 2000 से लेकर 2015 तक, ठीक है, 15 साल के लिए थे आपके millennium development goals United Nations के मेंबर कंट्रीज ने बनाए थे, ठीक है। यहाँ पे आपका परिचय हिंदी में भी दिया हुआ है। संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक नेताओं ने न्यूयॉर्क में स्थित संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में मुलाकात की। उनकी बैठक का उद्देश्य 2000 के बाद शुरू होने वाले नए युग के दौरान संयुक्त राष्ट्र की भूमिका पर चर्चा करना था, ठीक है। उस मीटिंग में इन सब चीज़ों के बारे में चर्चा हुई और क्या हुआ, बैठक जो है वो 6 सितंबर से शुरू होकर 3 दिन तक चली थी, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव मिस्टर कोफी एनन के, है ना, कोफी एनन ने क्या किया था, शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया था, उस समिट का, उस समिट को इनाग्रेट किया था, ठीक है। MDG संयुक्त राष्ट्र के 191 सदस्य देशों द्वारा 2015 तक हासिल किए जाने वाले लक्ष्यों का एक समूह है। उन लक्ष्यों पर पहली बार सितंबर 2000 में हस्ताक्षर किए गए थे। हस्ताक्षर के बाद जो है ये जो आपके गोल्स जो हैं वो स्टार्ट हो गए थे, ठीक है। तो ये आपका पूरा इंट्रोडक्शन यहाँ पे हिंदी में भी दे रखा है, मैंने वैसे समझा दिया है आपको, जो समझाया है वो मैंने हिंदी में ही समझाया है, ठीक है। तो I hope अब आपको इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में कुछ है ना कन्फ्यूजन नहीं होगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब मैं बात कर रही हूँ कि जो गोल्स हैं MDG गोल्स, MDG गोल्स, तो ये बेसिकली गोल्स हैं कौन-कौन से, ठीक है। तो आपके टोटल MDG ने 8 गोल्स दिए थे मिलेनियम डेवलपमेंट के अंदर, आपके टोटल 8 गोल्स थे, ठीक है, और टोटल आपके 21 टारगेट्स थे, ठीक है। अब बच्चों के अंदर ये कंफ्यूजन होता है कि मैम गोल्स और टारगेट्स में बेसिकली डिफरेंस क्या होता है, है ना। बच्चे कई बार इस सेम, इन दोनों को सेम ही समझते हैं, इंटरचेंजेबली इसको यूज करते हैं कि भाई जो गोल्स हैं और जो टारगेट्स हैं वो दोनों सेम है, पर वो सेम नहीं है, ठीक है।
गोल्स क्या होते हैं? गोल्स होता होते हैं हमारे लॉन्ग टर्म चीज़ों को अचीव करने के लिए, लेकिन टारगेट्स होते हैं शॉर्ट टर्म, ठीक है। टारगेट्स होते हैं शॉर्ट टर्म, गोल्स होते हैं लॉन्ग टर्म। हमारा कोई गोल है कि हमको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, वो क्या है, हमारा लॉन्ग टर्म गोल है। अब उस गोल को अचीव करने के लिए हमको छोटे-छोटे टारगेट्स पूरे करने पड़ेंगे और उन छोटे-छोटे टारगेट्स को कंप्लीट करके हम जो हमारा लॉन्ग टर्म गोल है असिस्टेंट प्रोफेसर, उसको सक्सेसफुल कर पाएंगे, उसको अचीव कर पाएंगे। तो जो टारगेट्स होते हैं वो होते हैं हमारे शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। और इन छोटे-छोटे टारगेट्स को पूरा करके ही हम हमारे जो लॉन्ग टर्म गोल्स हैं उनको अचीव कर पाते हैं, ठीक है। तो हम छोटे-छोटे टारगेट्स बना के ही हमारे जो गोल्स हैं उनको अचीव कर पाते हैं। तो MDG के अंदर हमने बात करी थी कि हमको टोटल 8 गोल्स को अचीव करना है। अब इन गोल्स को अचीव करने के लिए हमको छोटे-छोटे टारगेट्स बनाने पड़ेंगे। अब एक दिन में तो चुटकी के अंदर तो पूरा काम नहीं हो जाएगा कि भाई हमने 8 गोल्स बनाए, आज हमने बनाए और कल तुरंत सब कुछ जो है वो ठीक हो गया, ऐसा तो नहीं हो सकता है, टाइम लगेगा डेफिनेटली। तो हमको क्या करना पड़ेगा, छोटे-छोटे टारगेट्स बनाने पड़ेंगे और उन टारगेट्स को बना के फिर हम हमारे जो गोल्स हैं उनको अचीव कर पाएंगे। तो हमारे 8 गोल्स को अचीव करने के लिए हमने 21 टारगेट्स बनाए थे कि भाई ये छोटे-छोटे से टारगेट्स हैं, अगर ये फुलफिल हो जाएंगे तो गोल्स जो है वो डेफिनेटली हमसे अचीव हो ही जाएंगे, ठीक है। तो 8 गोल्स हैं, 21 टारगेट है, किसके अंदर, MDG के अंदर। और इसका टाइमलाइन क्या है, 2000 से लेकर 2015, यानी कि 15 साल तक। ये छोटी-छोटी सी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रख लेना। 8 गोल्स हैं, 21 टारगेट है, 2000 में शुरू हुए थे, 2015 जो है वो इसकी लास्ट टाइमलाइन थी, यानी कि टोटल 15 साल के लिए मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो है वो आपके रहे थे, ठीक है। अब ये जो गोल्स हैं वो बेसिकली है कौन-कौन से आपके। सबसे पहला आपका गोल है eradicate extreme hunger and poverty, हमको हंगर एंड पॉवर्टी को रिड्यूस करना है, ठीक है। सेकंड है आपका यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, हमको क्या करना है, प्राइमरी एजुकेशन को अचीव करना है, ठीक है। थर्ड है आपका प्रमोट जेंडर इक्वालिटी, हमको जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना है। चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट को रिड्यूस करना है, मॉर्टेलिटी मतलब डेथ रेट जो होती है ना बच्चों की, जो डेथ रेट है उसको हमको क्या करना है, रिड्यूस करना है, कम करना है। Improve maternal health, maternal health में हमको इंप्रूवमेंट लाना है। Combat H I V AIDS malaria, H I V AIDS malaria जैसी जो भी अदर डिजीजेस है उससे हमको कॉम्बैट करना है, यानी कि उन डिजीजेस को हमको खत्म करना है, उनको हमको हटाना है, ठीक है। इंश्योर है ना एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी, एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी के लिए हमको काम करना है। And develop a global partnership. ये सारे हमारे टोटल 8 गोल्स हैं जो कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के अंदर बनाए गए थे, ठीक है। हिंदी में यहाँ पे सारे दिए हुए हैं। अत्यधिक भुखमरी और गरीबी को मिटाना है, सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा हमको प्राप्त करनी है, लैंगिक समानता को बढ़ावा देना है, बाल मृत्यु दर को कम करना है, मातृ स्वास्थ्य में सुधार करना है, एच I V AIDS malaria जैसी जो भी बीमारियां हैं उनको है ना क्या करना है, कॉम्बैट करना है, पर्यावरणीय है ना स्थिरता सुनिश्चित करनी है, विकास के लिए वैश्विक साझेदारी को हमको विकसित करना है। ये टोटल 8 गोल्स हैं। इसके अंदर हमने 21 लक्ष्य बनाए थे, यानी कि 21 है ना टारगेट्स बनाए थे। 2000 से लेकर 2015 जो है वो इसका समय निर्धारित किया गया था, इसकी टोटल टाइमलाइन थी, ठीक है। हिंदी इंग्लिश सब कुछ मैंने बता दिया है। अब हम चलते हैं कि हमारे जो मेन आठ जो गोल्स हैं वो है कौन कौन से, एक एक करके उन आठ गोल्स को हम पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहला गोल क्या है, यहाँ पे आपका इंग्लिश में भी दिया हुआ है, हिंदी में भी दिया हुआ है, तो ये मत सोचना कि मैडम सिर्फ इंग्लिश में ही लाई है, हिंदी में भी लेके आई हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है गरीबी और भूखमरी को मिटाना है। तो पहला गोल है आपका eradicate extreme poverty and hunger, यानी कि हमको क्या करना है, सबसे पहला गोल है कि हमको गरीबी और भूखमरी को मिटाना है। एक देश को अगर डेवलप होना है तो डेवलप होने के लिए उसको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि उस देश के जितने भी रहने वाले लोग हैं एटलीस्ट उनके पास में दो टाइम का खाना तो रहे ही रहे, वो एटलीस्ट भूखे तो ना सोए, ठीक है। तो गरीबी को हटाना है और हमको भूखमरी को हटाना है। अगर हम किसी भी एक देश के डेवलपमेंट को चाहते हैं तो सबसे पहला मेजर गोल एक देश का यही होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए हमारा सबसे पहला गोल है eradicate extreme poverty and hunger. अब इस गोल को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी स्कीम्स बनाई है। अब उन स्कीम्स को बना के ही गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इस गोल को अचीव कर सकती है। वो सारी स्कीम्स मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। एग्जाम में अभी तक ऐसा कुछ क्वेश्चन नहीं आया है कि इस गोल से कौन सी स्कीम रिलेटेड है, लेकिन आप अगर पढ़ लोगे तो आपको भी आइडिया हो जाएगा कि अच्छा इस गोल को अचीव करने के लिए ये जो हमने स्कीम्स बनाई है वो क्यों बनाई है, इस गोल को अचीव करने के लिए बनाई है, ठीक है। जैसे कि मिड डे मील स्कीम है, मिड डे मील स्कीम में क्या होता है, बच्चों को खाना प्रोवाइड किया जाता है स्कूल्स के अंदर, ठीक है। फूड सिक्योरिटी एक्ट है, फूड सिक्योरिटी एक्ट में क्या हुआ, इस एक्ट में भी बात हुई है कि भाई जो भी लोग हैं उनको एटलीस्ट हमको दो टाइम का खाना तो प्रोवाइड करना ही है, ठीक है। इस एक्ट के अंदर भी ये है ना खाने को प्रोवाइड करने की बात हुई है। मिशन अंत्योदया, अंत्योदया में भी है ना लोगों को अन्न प्रोवाइड करने का मिशन है ये, ठीक है। पोषण अभियान, ग्रीन रेवोल्यूशन, ये सब आपके स्कीम्स लेकर आई है गवर्नमेंट ताकि हम पॉवर्टी एंड हंगर को रिड्यूस कर सकें, गरीबी और भूखमरी को मिटा सकें, ठीक है। ये है हमारा पहला गोल। दूसरा गोल क्या है, सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा, अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है। कौन सी एजुकेशन है, प्राइमरी यानी कि प्राथमिक एजुकेशन। जो प्राइमरी एजुकेशन है ना, सेकेंडरी की बात नहीं हो रही है, प्राइमरी यानी कि एलिमेंट्री एजुकेशन की यहाँ पे बात हो रही है। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछता है कि भाई MDG गोल जो है क्या उसमें सेकेंडरी एजुकेशन का कोई भी गोल दिया हुआ है क्या, तो सेकेंडरी एजुकेशन की बात नहीं ही हुई है, यहाँ पे बात हुई है किसकी, प्राइमरी एजुकेशन यानी कि आपकी प्राथमिक शिक्षा की, आपकी एलिमेंट्री एजुकेशन की बात हुई है, ठीक है। अब इसको अचीव करने के लिए कौन कौन सी स्कीम्स बनाई है, रूसा स्कीम है, एसएसए स्कीम है, राइट टू एजुकेशन एक्ट लेकर आई है गवर्नमेंट ताकि सभी लोगों को एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड हो सके, ठीक है। डीपीएसपी में भी आपकी डीपीएसपी कौन है, directive principle of state policies जो है उसके अंदर भी आपकी एजुकेशन की बात हुई है, जो कि आपके है ना कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर्थ के अंदर मेंशन है। आपके जो फंडामेंटल राइट्स है जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री के अंदर मेंशन है, ठीक है, उसके अंदर भी बात हुई है कि हमको बच्चों को क्या करना चाहिए, जो आपका आर्टिकल 21 ए है, ठीक है, आर्टिकल 21 ए बात करता है कि हमको क्या करना है, बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। छः से चौदह साल तक के जो भी बच्चे हैं, पेरेंट्स ये मेक श्योर करें कि अपने बच्चों को स्कूल में भेजें और उनको एजुकेशन प्रोवाइड करें। ये सब कुछ क्यों लेकर आई है गवर्नमेंट, ताकि सेकंड जो गोल है प्राइमरी एजुकेशन को अचीव करने वाला, हम उसको अचीव कर सकें, ठीक है।
थर्ड गोल क्या है हमारा? नेक्स्ट हमारा गोल है लैंगिक समानता और नारी सशक्तिकरण, यानी कि promote gender equality and empower womens. क्योंकि जैसे कि हमको पता ही है कि जो है ना इनइक्वालिटी जो है हमारे देश में, हमारे समाज में, सोसाइटी में, वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, हमको ये मेक श्योर करना है कि मेन और विमेन जो हैं दोनों को इक्वल स्टेटस मिल सके। किसी भी देश में अगर मैन और विमेन दोनों को हम साथ में लेकर चलेंगे तभी उस देश का जो डेवलपमेंट है, जो ग्रोथ है, वो प्रॉपरली हो पाएगी, ठीक है। जितने ज़्यादा मेंस इंपॉर्टेंट है उतने ही ज़्यादा विमेंस भी इंपॉर्टेंट है, तो हमको दोनों को ही साथ लेकर चलना है, दोनों के ही डेवलपमेंट को हमको इंश्योर करना है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी की बात हुई है एंड विमेन एम्पावरमेंट की बात हुई है, लैंगिक समानता की बात हुई है, नारी सशक्तिकरण की बात हुई है, ठीक है। इसके लिए क्या किया है गवर्नमेंट ने, reservation for womens in parliament. Parliament में जो हमारे इलेक्शंस होते हैं वहां पे विमेंस के लिए रिजर्वेशन रखा है ताकि विमेंस को भी सीट्स मिल सके, विमेंस भी आगे आ सके, उनका भी डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। जॉब्स में भी उन्होंने काफ़ी रिजर्वेशन रखे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे नई नई स्कीम्स लेकर आ रही है ताकि बच्चियों को भी है ना, जो भी हमारी विमेंस है, जो भी गर्ल चाइल्ड है, उनको भी एजुकेशन मिल सके ताकि वो भी एजुकेट हो सके, वो भी इंडिपेंडेंट बन सके, वो उनका भी एम्पावरमेंट हो सके, सशक्तिकरण हो सके, ठीक है। तो ये सभी स्कीम्स है, ये सभी चीजें हैं किसको इंप्रूव करने के लिए, गोल थ्री को अचीव करने के लिए, ठीक है। फिर हमारा फोर्थ वाला गोल है शिशु मृत्यु दर को हमको कम करना है। चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट जो है, मोर्टेलिटी यानी कि डेथ रेट, ठीक है। तो जो चाइल्ड डेथ रेट है, मोर्टेलिटी रेट है, उसको हमको क्या करना है, रिड्यूस करना है। उसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं, वैक्सीनेशन को हमको इंप्रूव करना है। शिशु सुरक्षा योजना चलाई है, जननी सुरक्षा योजना चलाई है गवर्नमेंट ने, ताकि हम क्या कर सकें, जो चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट है, ठीक है, है ना, जो आपका चाइल्ड डेथ रेट है उसको हम रिड्यूस कर सकें, ठीक है। फिर हमारा फिफ्थ वाला गोल है मातृ स्वास्थ्य, मातृ स्वास्थ्य में सुधार करना है, इंप्रूव मैटरनल हेल्थ, विमेंस की हेल्थ को भी हमको इंप्रूव करना है। इसको इंप्रूव कैसे कर सकते हैं, राष्ट्रीय महिला कोष के थ्रू, ठीक है, सबला के थ्रू, प्रियदर्शनी के थ्रू, ये सारी स्कीम्स है जो कि इंप्रूव करती है मैटरनल हेल्थ वाली स्कीम को, ठीक है। ये हमारा फिफ्थ गोल है जहाँ पे हमको मैटरनल हेल्थ को इंप्रूव करना है, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट सिक्स्थ वाला गोल आता है H I V AIDS malaria को हमको खत्म करना है, यानी कि combat H I V AIDS malaria and other diseases. जितने भी आपकी बीमारियां हैं, एच I V AIDS जैसी, मलेरिया जैसी जो हमारी बीमारियां हैं, हमको उसको क्या करना है, खत्म करना है, कॉम्बैट करना है, ठीक है। इसको रिड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट लेकर आई है N A C P, N M C P, national vector disease control programme, ताकि जितने भी ये सारी बीमारियां हैं, डिजीजेज हैं, वो खत्म हो सके हमारे देश से, ठीक है। सेवेंथ गोल है और सेकंड लास्ट हमारा ये गोल है पर्यावरणीय स्थिरता सुनिश्चित करना है, एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी को हमको इंश्योर करना है, क्योंकि आज के ज़माने में हमको पता है कि एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो चुका है, बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट जो है वो ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो एनवायरनमेंट जो है वो हमारा अभी सबसे मेजर गोल बना हुआ है कि हमको क्या करना है, एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी पे ध्यान रखना है, पर्यावरणीय स्थिरता को हमको सुनिश्चित करना है कि भाई ताकि हमारा एनवायरनमेंट जो है वो पॉल्यूशन फ्री रह सके, ठीक है।
इतना ज़्यादा ख़राब ना हो हमारा एनवायरनमेंट, ताकि आज की जो जनरेशन है वो भी उसमें अच्छे से रह पाए और आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है वो भी उसमें अच्छे से रह पाए, ठीक है। तो एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी को हमको इंश्योर करना है। इसके लिए गवर्नमेंट ने नेशनल सोलर मिशन लेकर आई है, जहाँ पे हम सोलर एनर्जी जो है, जो सूर्य से जो ऊर्जा निकलती है उस पर हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, ठीक है, ताकि जो हमारी नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है वो भी हमारे पास में ज़्यादा आ सके, ठीक है। N A P C C, N A P C C क्या है? National action plan on climate change. ये काफ़ी सारे है ना आपके प्लान्स हैं जो कि क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है हमारा, पर्यावरण में जो बदलाव आ रहे हैं उन सबको रोकने के लिए, उन सबको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो ये सारे स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स को इनिशिएट कर रही है, ठीक है। ये आते हैं हमारे सेवेंथ जो गोल है, इंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, पर्यावरणीय स्थिरता सुनिश्चित करने वाले के गोल के अंदर, ठीक है। लास्ट है हमारा एट्थ गोल, जिस, जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है develop a global partnership for development, यानी कि विकसित करने के लिए एक वैश्विक साझेदारी विकसित करना, ठीक है। यानी कि जो हमारा ग्लोबल पार्टनरशिप है हमको उसको इंश्योर करना है। ग्लोबल पार्टनरशिप हमको ये मेक श्योर करके रखना है कि हमारी कंट्री में तो हम लोग अच्छे से रहे ही रहें, लेकिन जो ग्लोबल पार्टनरशिप है, ग्लोबलाइजेशन जो ग्लोब है हमारा, जो पूरा वर्ल्ड कंट्री है, उसके साथ में भी हमको क्या करके रखना है, अच्छे से पार्टनरशिप करके रखना है, ताकि सभी कंट्रीज का अच्छे से कोऑपरेट करके डेवलपमेंट हो सके, ग्रोथ हो सके, ठीक है। इसके लिए क्या क्या स्कीम्स है, डेवलपमेंटल लोन्स प्रोग्राम है, ठीक है, policies for implementing UN schemes है, technical aids to the countries, यानी कि आपके इस वाले गोल में क्या बात हुई है कि जो भी जितने भी नेशन कंट्रीज है वो सब एक साथ में आए, एक साथ में अग्रीमेंट साइन करें, मिलजुल के कोऑपरेट करके देश को आगे बढ़ाएं, अपने अपने देश को इंडिविजुअली आगे बढ़ाएं और हमारी अर्थ जो प्लेनेट है उसको इम्प्रूव करें, ठीक है। तो ये है हमारा eighth goal, develop a global partnership for development, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे MDG गोल है वो फिनिश होते हैं। टोटल 8 गोल्स जो है वो मैंने आपको बता दिए हैं। इन सभी आठों गोल्स को आपको लर्न करके रखना है और इसके अंदर टोटल आपके 21 टारगेट्स भी हैं, ठीक है। अब 21 टारगेट्स को आपको एकदम पक्के तरीके से रट, रट तो नहीं लेना है, लेकिन आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि 8 गोल्स हैं तो 21 टारगेट भी कौन-कौन से हैं। आपसे टारगेट के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप टारगेट्स को खुद से सर्च करना और उनको एक बार पढ़ लेना, ठीक है, कि भाई कौन-कौन से क्या-क्या टारगेट्स हैं। लेकिन जो 8 गोल्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं वो तो आपको डेफिनेटली याद करने ही पड़ेंगे, ठीक है। अब हमारा जो है ना MDG गोल्स जो है, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, वो फिनिश हो चुके हैं। क्या उसका इंट्रोडक्शन है, क्या 8 गोल्स हैं, I have told you everything, ठीक है। नेक्स्ट हमारा शुरू होता है topic sustainable development goals. Sustainable development goals क्या है? अब हमारे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स मैंने बताया था आपको टाइमलाइन क्या है उसकी, 2000 से लेकर 2015 तक आए थे, ठीक है। अब 2015 तक हमारे सस-, जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो थे वो तो फिनिश हो गए, तो अब आगे वाले जो 2015 के बाद में जो टाइम आ रहा है उसके अंदर हमको क्या करना है, उसके अंदर हमको कैसे हम डेवलपमेंट को इंश्योर कर सकते हैं। तो फिर से ये बात उठी कि भाई हमको फिर से हमारे कुछ नए गोल्स को बनाना चाहिए ताकि अब आने वाले सालों के लिए हम उन गोल्स को अचीव करने के लिए काम करेंगे। तो आए फिर आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है। अब ये क्या है, इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं, इसको पढ़ते हैं हम, ठीक है।
Sustainable development goals में क्या हुआ? Sustainable development is the development that meets the need of present without compromising ability of future generation. Sustainable development सतत विकास, ठीक है, सतत विकास का मतलब क्या होता है? सतत विकास का मतलब है कि सतत विकास वह विकास है जो भविष्य की पीढ़ियों के अपनी ज़रूरतों को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान की ज़रूरतों को पूरा करता है। यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता क्या है कि हम ऐसे रिसोर्सेज को यूज़ करें कि जो आज की हमारी प्रेजेंट जनरेशन है वो भी चीज़ों को अच्छे से यूज़ कर सके, रिसोर्सेज को अच्छे से यूज़ कर सके, इस्तेमाल कर सके, और आने वाली जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है, ठीक है, वो भी उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है। काफ़ी सारे लोग ये समझते हैं कि भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब है कि हमको क्या करना है, आज जो हमारे पास में रिसोर्सेज हैं उनको तो हमको बचा के रखना है ताकि आने वाली जनरेशन उसका यूज़ कर सके। नहीं, अगर हम आज रिसोर्सेज को बचा के रखेंगे, खुद यूज़ नहीं करेंगे, तो फिर आने वाली जनरेशन कैसे उसको है ना डेवलप कर पाएगी, आने वाली जनरेशन उस, वो डेवलप ही कैसे हो पाएगी अगर हम आज उसका यूज़ नहीं करेंगे तो, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो मतलब है उसका ये मतलब होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो वर्ड है उसका मतलब ये होता है कि जो आज हमारे पास में रिसोर्सेज हैं, हम आज की जो जनरेशन है वो भी उन रिसोर्सेज को यूज़ करें। मना नहीं करते हैं कि भाई आज आप यूज़ मत करो, कल की पीढ़ी के लिए उसको रखना, नहीं, आज भी आप यूज़ करो, लेकिन आप इस तरीके से अपने रिसोर्सेज का यूज़ करो ताकि जो आने वाली फ्यूचर जनरेशन है वो भी उन रिसोर्सेज को अच्छे से यूज़ कर पाए, ठीक है। अब आपको ध्यान में रखना है कि रिसोर्सेज को हमको यहाँ पे यूज़ करना है, उसका मिसयूज़ नहीं करना है। मिसयूज़ करेंगे तब वो हमारे लिए ख़राब होगा, तब आने वाली जनरेशन के लिए वो है ना संपूर्ण नहीं रहेगा, तब वो उनके लिए धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हमको रिसोर्सेज को यूज़ करना है, ना कि उसका मिसयूज़ करना है। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो वर्ड है इसका इतनी बड़ी डेफिनेशन मैंने आपको इसलिए दी है क्योंकि एग्जाम में इससे आपके असर्शन रीजन से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको चार ऑप्शन दे देंगे और आपको क्वेश्चन पूछेगा कि बताओ इन चारों में से कौन सा जो है वो एग्जैक्ट मतलब है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, सतत विकास का। तो आपको इसका जो मतलब है वो पता होना चाहिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, सतत विकास का मतलब क्या होता है, ठीक है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ। तो जो आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं they are different from MDGs as they are zero goals, ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो आपके जीरो गोल्स हैं। जीरो गोल्स क्या होते हैं? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बात करते हैं कि हमको अगर पॉवर्टी को रिड्यूस करना है तो हमको 100% पॉवर्टी को रिड्यूस करना है, हमको पूरी ही गरीबी को हटा देना है, हमको पूरी ही भुखमरी को हटा देना है। जीरो गोल्स हैं ये, 100% रिमूवल की बात करते हैं, ठीक है। लेकिन जो एमडीजी जो गोल्स हैं वो आपके जीरो गोल्स नहीं है, उसमें कुछ परसेंटेज दिया हुआ है कि अगर हमको पॉवर्टी को रिड्यूस करना है या अगर हमको हंगर को हटाना है, भुखमरी या फिर गरीबी को हटाना है, तो हमको 50% हटाना है या फिर 60% या फिर कुछ है ना उसमें टाइमलाइन दी हुई है, कुछ उसमें रेशियो दिया हुआ है कि हमको इतना तक हटाना है, इतना तक हमको रिड्यूस करना है। लेकिन sustainable development goal zero goal है जो बात करता है कि हमको 100% पॉवर्टी को हटाना है, 100% भुखमरी को हटाना है, गरीबी को हटाना है, हमको जड़ से इसको खत्म ही कर देना है, ठीक है। तो इसलिए ये जीरो गोल्स हैं। तो आपसे अगर एग्जाम में पूछे कि जीरो गोल्स कौन से हैं, MDG या फिर SDG, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो आपके जीरो गोल्स कहलाते हैं, ठीक है। Now SDG are a set of 17 inter related goals. यहाँ पे आपके पास में 17 गोल्स हैं। MDG में 8 गोल बताए थे, SDG में 17 गोल्स हैं, ठीक है। अब इन 17 गोल्स को पूरा करने के लिए क्या है, 169 टारगेट्स हैं, ठीक है। MDG में क्या था, 8 तो गोल थे, 21 टारगेट थे। SDG में क्या है, 17 गोल है, 169 टारगेट्स है। ये मैं बार-बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि आपके दिमाग में फिक्स हो जाए कि भाई 8 गोल 21 टारगेट, SDG में 17 गोल 169 टारगेट्स, ठीक है। तो अब आपको 169 टारगेट्स आप सभी को तो याद नहीं कर सकते हो, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे भी क्या करना है, जो 17 गोल्स है ना आपके, वो तो मैं आपको पढ़ाऊंगी ही पढ़ाऊंगी, ठीक है। जो 17 गोल्स हैं आपके वो तो मैं आपको पढ़ाऊंगी ही, लेकिन जो 169 टारगेट्स हैं उनको क्या करोगे आप खुद से सर्च करोगे और उस पर एक बार नज़र देख लेना कि भाई अगर कहीं से गलती से मान लो कोई एक क्वेश्चन भी आ जाए तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया रहे तो आप एलिमिनेट करके उसका आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये 17 गोल्स 169 टारगेट्स इनका ध्यान में रखना है, ठीक है। अब हम एक एक करके सभी गोल्स को पढ़ते हैं। अब हमारा पहला गोल क्या है, पहला गोल बात करता है end poverty in all its form everywhere. गरीबी को पूर्णतः समाप्त करना है। पूर्णतः वर्ड दिख रहा है आपको यहाँ पे, हमको गरीबी को पूर्णतः यानी कि कंप्लीट हमको रिड्यूस कर देना है पॉवर्टी को, गरीबी को। इसलिए मैंने कहा था कि जो जो आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वो क्या है, आपके जीरो गोल्स है जो कि संपूर्ण समाप्त करने की बात करते हैं किसी भी चीज़ को, ठीक है। तो पहला गोल क्या है कि हमको गरीबी को पूर्णतः समाप्त कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी आपके उससे रिलेटेड जो भी स्कीम्स है वो यहाँ पे मेंशन है कि गरीबी को कैसे हम रिड्यूस करेंगे। आपका है ना एमजी नरेगा यानी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act है, ठीक है। ये एक्ट, इसकी पूरी डेफिनेशन है, इसकी पूरी फुल फॉर्म है। ये एक्ट क्या कहता है, इस एक्ट के तहत है ना जो भी आपके रूरल एरिया के जो भी अनएम्प्लॉयड लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है, ठीक है। 100 दिन का उनको एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है ताकि उनके पास में कोई रोजगार रहे, रोजगार रहेगा तो वो कमा पाएंगे, खुद का खुद से खा पाएंगे, ठीक है। तो पॉवर्टी जो है वो वैसे ही धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। तो अगर हम लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट देके यानी कि रोजगार देके भी हम क्या कर सकते हैं, गरीबी को हटा सकते हैं, पॉवर्टी को हटा सकते हैं, ठीक है। फिर आपका NSAP है, PM जीवन ज्योति योजना है, ये कुछ योजनाएं हैं, कुछ स्कीम्स है जिसके तहत गवर्नमेंट क्या करना चाहती है, पॉवर्टी को रिड्यूस करना चाहती है। तो पहला गोल क्या है, हमको नो पॉवर्टी यानी कि पॉवर्टी को हमको 100% रिड्यूस कर देना है। सेकंड गोल क्या बात करता है, भुखमरी को समाप्त कर देना है यानी कि एंड हंगर। पहला बात करता है हमको पॉवर्टी को हटाना है, गरीबी को हटाना है। दूसरा बात कर रहा है हमको हंगर को मिटाना है, भुखमरी को मिटाना है, ठीक है।
इसके लिए कौन कौन सी स्कीम्स है? इसके लिए लेकर आई है गवर्नमेंट ग्रीन रेवोल्यूशन लेकर आई है, नेशनल फूड सिक्योरिटी स्कीम लेकर आई है, ठीक है, पोषण अभियान है, मिड डे मील स्कीम्स हैं। इन सभी स्कीम्स के तहत गवर्नमेंट ये इंश्योर करती है कि सभी लोगों को एटलीस्ट दो टाइम का खाना मिल सके ताकि कोई भी भूखा ना सोए, ठीक है। तो ये सारी स्कीम्स इंश्योर करती है किसको अचीव करने के लिए, गोल सेकंड वाले को। एंड जो आपका है ना भूखमरी को समाप्त करने वाला जो गोल है, एंड हंगर को हमको अचीव करना है, वो हम इन स्कीम्स के थ्रू अचीव कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट गोल क्या है हमारा? थर्ड वाला गोल है अच्छा स्वास्थ्य और जीवन स्तर, यानी कि ensure healthy lifestyles and promote wellbeings. हमारी हेल्थ भी अच्छी होनी चाहिए। सबसे पहले हमने क्या किया? सबसे पहले हमने गरीबी को मिटाया, गरीबी को मिटाया, है ना, पोवर्टी को हटाया, फिर हमने भुखमरी को ख़त्म किया, ठीक है भाई। अब हमारी हेल्थ भी अच्छी होनी चाहिए, हमारा जो स्वास्थ्य है वो भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अगर किसी भी नेशन के लोग अगर बीमार रहेंगे तो वो नेशन जो है वो वैसे ही डेवलप नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो अगर नेशन के लोग जो है वो अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, है ना, तो वो अच्छे से काम कर पाएंगे, अच्छे से काम कर पाएंगे तो ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी, हम इकोनॉमी वाइज भी अच्छे आगे बढ़ेंगे और हमारा देश जो है वो डेवलप भी होगा, ठीक है। तो हेल्दी लाइफ जो है उसको भी गवर्नमेंट को ज़्यादा उस पर फोकस करना है। उसको इंश्योर करने के लिए गवर्नमेंट कौन कौन सी स्कीम्स लेकर आई है? जननी सुरक्षा योजना स्कीम लेकर आई है, रेड लाइन कैंपेन एक है ना कैंपेन चलाया है गवर्नमेंट ने, प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, नेशनल मिशन ऑन हेल्थ है, ठीक है। तो ये सारे कुछ मिशंस हैं, कुछ कैंपेन और कुछ स्कीम्स हैं जिसके थ्रू गवर्नमेंट क्या कर सकती है, हेल्दी लाइफस्टाइल को इंश्योर कर सकती है, ठीक है। अगला हमारा फोर्थ गोल आता है शिक्षा में गुणवत्ता हमको करनी है, यानी कि जो हमारा इंक्लूसिव है ना, जो एजुकेशन है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, उसको हमको प्रमोट करना है। अब हमने ये एजुकेशन वाला पॉइंट पढ़ा था मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के अंदर भी, वहां पे मैंने आपको बताया था कि ये प्राइमरी एजुकेशन की बात करते हैं। कौन सी एजुकेशन? प्राइमरी एजुकेशन, प्राथमिक शिक्षा की बात करते हैं। लेकिन जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है वो क्वालिटी एजुकेशन की बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी दोनों ही तरीके की एजुकेशन आएगी, ठीक है। लेकिन जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल है वो सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन की बात करते हैं। तो ये डिफरेंसेस हैं जो आपको पता होना चाहिए। इस बार दिसंबर में क्वेश्चन भी आए थे जहाँ पे आपसे पूछा गया था कि millennium development goals and sustainable development goals में डिफरेंसेस क्या है, अंतर क्या है। तो ये छोटे छोटे से डिफरेंसेस हैं जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। अब ये जो फोर्थ वाला गोल है वो इंश्योर कर रहा है किसको, क्वालिटी एजुकेशन को, कि हमको अगर देश को आगे बढ़ाना है तो हमको बच्चों को क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को प्रोवाइड करना है, हमको बच्चों को अच्छी शिक्षा प्रदान करनी है, ठीक है। अगर हमको हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो अच्छा होगा, अगर हम लोगों को क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड कर पाएंगे तभी जो है लोग आगे बढ़ेंगे, डेवलप होंगे, उनकी ग्रोथ होगी। और अगर लोगों का ग्रोथ होगा, लोगों का डेवलपमेंट होगा तो देश का डेवलपमेंट उसके साथ ही होगा, ठीक है। अब इसके लिए कौन कौन सी स्कीम्स हैं? इसके लिए स्कीम्स है आपके पास में स्वयं है, स्वयं प्रभा है, मूक्स है, जो कि हम टीचिंग एप्टीट्यूड में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है।
फिर रूसा आपकी स्कीम है, इंस्पायर स्कीम है, समग्र शिक्षा अभियान है। तो ये सारी कुछ आपकी एजु है ना एजुकेशन से रिलेटेड स्कीम्स है, पॉलिसीज़ है, जिसके थ्रू गवर्नमेंट क्या कर रही है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रही है, ठीक है। हमारा फिर नेक्स्ट गोल आता है अचीव जेंडर इक्वालिटी, लैंगिक समानता और नारी सशक्तिकरण। जो हमारा है ना मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स थे वहाँ पे भी हमने देखा ये सेम पॉइंट, वहाँ पे भी जेंडर इक्वालिटी की बात हुई है एंड विमेन एम्पावरमेंट की बात हुई है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर भी समानता की बात हुई है, जेंडर इक्वालिटी की बात हुई है और आपकी लैंगिक समानता और ना, नारी सशक्तिकरण यानी कि विमेन एम्पावरमेंट की बात हुई है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, जेंडर इक्वालिटी करनी है, मैन और विमेन जो है दोनों को ही हमको साथ लेकर चलना है अगर हमको देश का डेवलपमेंट करना है तो, ठीक है। विमेंस को भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड होनी चाहिए, विमेंस को इक्वल एजुकेशन मिलनी चाहिए, तो विमेंस के साथ में भी इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए जैसा कि मेंस के साथ में हो रहा है। तो ये बात करता है आपका गोल फाइव, ठीक है। इससे रिलेटेड कौन कौन सी स्कीम्स हैं, रिजर्वेशन इन जॉब्स है, गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी जॉब्स में है ना विमेंस को रिजर्वेशन प्रोवाइड कर रखा है ताकि विमेंस जो है वो आगे बढ़ सकें, उनका डेवलपमेंट हो सके, उनकी ग्रोथ हो सके, ठीक है। Reservation for women in parliament, parliament में भी जो आपके इलेक्शंस होते हैं वहाँ पे भी विमेंस को रिजर्वेशन दी जाती है, ठीक है। रिजर्वेशन अभी जो बिल है वो भी पास हो चुका है ऑलरेडी, तो इससे गवर्नमेंट क्या इंश्योर कर रही है, जेंडर इक्वलिटी को प्रमोट करना चाहती है। फिर आपकी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी है ना स्कीम्स आई है, उज्जवल स्कीम आई है, इन सभी स्कीम्स के तहत गवर्नमेंट जो है वो जेंडर इक्वलिटी को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रही है, लैंगिक समानता को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रही है, ठीक है। ये आपका फिफ्थ गोल है। सिक्स्थ वाला गोल क्या है, सिक्स्थ वाला गोल है आपका सुगम एवं निर्मल जल, यानी कि हमको क्या करना है, वाटर को, वाटर सैनिटेशन होना चाहिए, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। भाई हमारा जो देश है उसमें जो वाटर है, वाटर काफ़ी ज़्यादा पल्यूट है, हम सबको पता है, तो वाटर जो है उसका भी सैनिटेशन होना चाहिए, वो भी क्लीन रहना चाहिए। अगर पानी अच्छा होगा तभी हमारी हेल्थ जो है वो भी अच्छी रह पाएगी। अभी हम ऑलरेडी पहला एक पॉइंट पढ़ चुके हैं कि भाई देश के अगर हम डेवलप चाहते हैं तो देश के लोगों की हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। हेल्थ कैसे अच्छी होगी, अगर जो भी हम रिसोर्सेज को कंज्यूम कर रहे हैं वो सारी चीज़ें अगर अच्छी होगी तो हेल्थ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। तो उस रिसोर्स में एक आपका वाटर भी आता है, तो है ना क्लीन वाटर को भी हमको इंश्योर करना है। अब क्लीन वाटर के लिए कौन कौन सी स्कीम्स है, स्वच्छ भारत अभियान है, नेशनल गंगा मिशन है, जहाँ पे जो गंगा रिवर है आपकी उसको क्लीन करने की बात हो रही है, ठीक है। ड्रिंकिंग वाटर प्रोग्राम है, ये सभी प्रोग्राम्स है जिसके तहत हम क्या कर सकते हैं, क्लीन वाटर एंड सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर कर सकते हैं, सुगम एवं निर्मल जल को इंश्योर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेवेंथ गोल है। सेवेंथ गोल बात करता है किसकी, सस्ती ऊर्जा, सस्ती ऊर्जा का अधिकार, यानी कि जो हमारी है ना ensure access to affordable reliable and sustainable modern energy का। हमको क्या करना है, हमको मॉडर्न एनर्जी, अफोर्डेबल एनर्जी जो है उसके ऊपर भी फोकस करना है।
हमको अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी के ऊपर फोकस करना है, ठीक है। इसके लिए कौन कौन सी स्कीम्स है? नेशनल सोलर मिशन है। नेशनल सोलर मिशन जो है उसके अंदर बात हुई है कि हमको जो है ना सूर्य की जो ऊर्जा है, जो हमारा सोलर के थ्रू जो हमको एनर्जी मिलती है, उसको हमको क्या करना है, आगे बढ़ाना है, उसको हमको और इम्प्रूव करना है ताकि हर घर में सोलर प्लांट लग सके, सोलर पैनल के थ्रू हम एनर्जी को कंज्यूम कर सकें, ठीक है। Then I S A, I S A क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, जो कि इंडिया ने एक है ना नया अलायंस स्टार्ट करा है एक नए नेशन कंट्री के साथ में, ठीक है। तो आपकी ये सारी स्कीम्स है ताकि हम क्या कर सकें, clean energy and affordable energy को इंश्योर कर सकें, ठीक है। तो ये आपका सेवेंथ वाला गोल है। नेक्स्ट जो गोल है वो हमारा एट्थ गोल है। एट्थ गोल किसकी बात करता है? सतत विकास और सबके लिए रोजगार की बात करता है, यानी कि promote sustained inclusive and sustainable economic growth for economic growth, full and productive employment and decent work for all, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट और रोजगार के ऊपर हमको ध्यान देना है। हमको ये मेक श्योर करना है कि एम्प्लॉयमेंट जो है वो भी सभी लोगों को मिल सके, सब लोगों को रोजगार मिल सके और सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके। सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ यानी कि मैंने अभी आपको वर्ड बताया, मतलब बताया सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, कि हमको रिसोर्सेज का इस तरीके से यूज़ करना है ताकि आने वाली जनरेशन जो है वो भी हमारे रिसोर्सेज का प्रॉपरली यूज़ कर सके, ठीक है। इसके लिए कौन कौन सी चीज़ें हैं? स्टार्टअप इंडिया है, स्टैंड अप इंडिया है, स्किल इंडिया है। स्किल इंडिया क्या है? स्किल इंडिया के तहत जो हमारी गवर्नमेंट है वो ये मेक श्योर कर रही है कि हम सभी लोगों को स्किल प्रोवाइड कर सकें, उनको वोकेशनल एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें। अभी जो आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है, जो कि हम है ना हायर एजुकेशन में पढ़ेंगे, उसके अंदर भी आपकी स्किल इंडिया को लेकर काफ़ी ज़्यादा बात हुई है कि हमको लोगों को स्किल्स के स्किल्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। हमको एजुकेशन तो प्रोवाइड करनी ही है, लेकिन हमको बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन की तरफ ज़्यादा है ना उनको है ना उस फील्ड के अंदर हमको बच्चों को ज़्यादा लेकर जाना है ताकि सभी लोगों में एजुकेशन का तो ज्ञान रहे ही रहे, लेकिन साथ ही साथ उनके अंदर कुछ स्किल का भी डेवलपमेंट हो सके, ताकि अगर सभी बच्चे एजुकेशन के फील्ड में ना जा पाएँ तो कुछ बच्चे अपनी स्किल्स का यूज़ करके है ना अपना घर चला सके, अपना उनको रोजगार मिल सके, उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सके, ठीक है। तो स्किल इंडिया पे जो हमारी गवर्नमेंट है वो ज़्यादा फोकस कर रही है। पीएम एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स हैं, तो ये काफ़ी सारी स्कीम्स हैं जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, सतत विकास और सबके लिए रोजगार जो हमारा गोल है उसको अचीव कर सकते हैं, यानी कि sustainable economic growth and productive employment को हम क्या कर सकते हैं है ना अचीव कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा नाइन्थ गोल क्या है? नाइन्थ गोल बात करता है उद्योग और बुनियादी सुविधाएं, यानी कि build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialisation and foster innovation. यानी कि सिंपल सी बात करता है किसकी, सस्टेनेबल इंडस्ट्रियलाइजेशन की। हमको इंडस्ट्रीज को डेवलप करना है, अगर इंडस्ट्रीज डेवलप होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, उद्योग और बुनियादी सुविधाएं अगर अच्छी होगी तो देश का डेवलपमेंट जो है वो ऑटोमेटिकली अच्छा होता चला जाएगा, ठीक है। इसके लिए कौन कौन सी स्कीम्स हैं? पीएम ग्राम सड़क योजना है, पीएम आदर्श ग्राम योजना है, डिजिटल इंडिया है, स्मार्ट सिटी है, पीएम आवास योजना है। पीएम आवास योजना क्या है, जहाँ पे लोगों को जो है ना बिलो द पॉवर्टी लाइन लोग हैं उनको गवर्नमेंट क्या करती है, अपनी स्कीम के अंडर में उनको है ना घर प्रोवाइड करती है, ताकि सब लोगों के पास में अपना घर हो रहने के लिए, ठीक है। फिर स्मार्ट सिटी क्या है, स्मार्ट सिटी आपका मिशन है जिसके अंदर गवर्नमेंट ये मेक श्योर करती है कि जो भी आपकी सिटीज़ हैं उसके अंदर प्रॉपर पानी की फैसिलिटी हो, प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी हो, सिटी में जो क्लीनलीनेस है वो प्रॉपर रहे, तो सारी जो सुविधाएं हैं वो सिटी के अंदर रहनी चाहिए ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो सके, आपकी जो सिटीज़ हैं वो स्मार्ट बन सके, वो अच्छी हो सके। अगर सिटीज़ अच्छी होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, तो धीरे धीरे करके देश जो है वो ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएगा। और साथ ही साथ इंडस्ट्रीज़ को भी हमको ज़्यादा अच्छे से इंप्रूव करना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे भी हमको फोकस करना है, ठीक है। तो ये है आपका नाइन्थ वाला गोल। टेंथ वाला गोल क्या बात करता है, टेंथ वाला गोल बात करता है देशों के अंदर और आपसी असमानता को हमको खत्म करना है, reduce inequality within and among the countries. यहाँ पे इनइक्वालिटी है लेकिन वो मैन और विमेन वाली इनइक्वालिटी नहीं है। यहाँ पे हमको क्या करना है, देशों के अंदर जो आपसी असमानता है उसको हमको खत्म करना है। अब काफ़ी सारे देश जो है वो आपके डेवलप्ड नेशंस हैं, ठीक है, जिनका डेवलपमेंट ऑलरेडी हो चुका है, वो बहुत डेवलप्ड है। कुछ हैं जो अंडर डेवलप्ड नेशन है, जो अभी अभी डेवलप हुए हैं, अभी अभी है ना जस्ट जिनका है ना स्टार्ट हुआ है, जो अभी तक डेवलपमेंट की जो स्टेज है उस तक आए भी नहीं है, वो धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है उनके अंदर। और कुछ हैं जो डेवलपिंग स्टेट है, जिसका जो डेवलपमेंट है वो कंटिन्यूअस है, वो चल रहा है, जैसे कि इंडिया जो है वो डेवलपिंग स्टेट है, ठीक है, ना ही वो अंडर डेवलप के अंदर आता है, ना ही इंडिया जो है वो आपकी डेवलप्ड नेशंस के अंदर आता है, ठीक है। तो जो ये है ना इनइक्वालिटी है ना अमंग द कंट्रीज, कंट्रीज के बीच में जो इनइक्वालिटी है कि भाई कोई कंट्री तो बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुकी है, कोई अंडर डेवलपमेंट है जिसका बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। तो ऐसी कंट्रीज के बीच में भी हमको क्या करना है, इनइक्वालिटी को रिड्यूस करना है, यानी कि हमको ये मेक श्योर करना है कि हमारी जितनी भी आसपास की जो भी कंट्रीज हैं वो सब साथ में आ सके, सबका साथ में डेवलपमेंट हो सके, ताकि जो पूरा है ना जो पूरा आपका वर्ल्ड है वो एक साथ में मिलकर डेवलप हो सके, उसका एक साथ में ग्रोथ हो सके, ठीक है। इसके लिए कौन कौन सी स्कीम्स है, various scheme for S T, S C S T selection की बात हुई है, स्कीम फॉर विमेन्स है, assistant from World Bank, A B D, N D S banks के थ्रू हम असिस्टेंट प्रोवाइड करते हैं उन कंट्रीज को जो कि डेवलप नहीं है, ताकि उनको लोन मिल सके और उस पैसे के थ्रू वो अपना डेवलपमेंट कर सके, ठीक है। तो ये बात करती है आपका टेंथ वाला गोल कि जो भी आपके देश हैं उन देशों के अंदर जो असमानताएं हैं, ठीक है, inequality with in the countries है, उनको हमको रिड्यूस करना है, ठीक है। इलेवेंथ गोल क्या बात करता है, सुरक्षित एवं टिकाऊ शहरी विकास, make cities and human settlement inclusive, safe, resilient and sustainable. यानी कि ये बात करता है किसकी, शहरों के विकास की, सिटीज़ के डेवलपमेंट की। तो यहाँ पे भी आपका स्मार्ट सिटी है, अमृत मिशन है, आवास योजना है, है ना, आपका अर्बन मिशन है, ठीक है।
इन सभी मिशन के तहत क्या मेक श्योर करना है हमको, जो हमारी सिटीज़ हैं उनका डेवलपमेंट अच्छे से हो सके, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा मिल सके, वहाँ पे जो भी फैसिलिटीज़ हैं वो हर सिटी में अच्छी फैसिलिटी मिल सके, पानी की फैसिलिटी हो, इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी हो, क्लीनलीनेस हो, ठीक है, सब कुछ प्रॉपर होना चाहिए सिटीज़ के अंदर, ठीक है। ट्वेल्थ वाला जो गोल है वो क्या बात करता है, सतत विकास और उत्पादन की, ensure sustainable consumption and production की, कि हमको कंजम्पशन और प्रोडक्शन क्या करना है, सस्टेनेबल करना है, सतत विकास और उत्पादन जो है वो हमको मेक श्योर करना है, उसको हमको इंश्योर करना है, ठीक है। इसके लिए है जी वन स्कीम है, डिस्ट्रीब्यूटिंग एलईडी स्कीम है, नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी है, जो कि आपके गोल ट्वेल्व को अचीव करने के लिए काम करती है, ठीक है। थर्टींथ वाला गोल क्या है, जलवायु परिवर्तन और उसका निवारण तत्, निवारण तत्परता से, यानी कि take urgent action to combat climate change. जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, जो हमारा पर्यावरण है उसमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव हो रहे हैं, ठीक है। तो जो हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके लिए भी हमको काम करना है ताकि जो पॉल्यूशन है वो ख़त्म हो सके, तो हम अच्छे से क्लीन एनवायरनमेंट में डेवलपमेंट हो सके, हमारा क्लीन एनवायरनमेंट जो है उसके अंदर सबकी ग्रोथ हो सके, ठीक है। इसके लिए एन ए क्यू आई है, N A P C C act है, ठीक है। इन सब के तहत हम क्या कर सकते हैं, क्लाइमेट चेंज को है ना कंट्रोल कर सकते हैं। फोर्टीन्थ वाला हमारा गोल है समुद्री संसाधनों का संरक्षण और सुरक्षा, यानी कि जो आपका बिलो द वाटर जो भी आपके स्पीशीज़ हैं या बिलो द वाटर जो भी आपके रिसोर्सेज हैं, जो भी आपके मरीन रिसोर्सेज हैं, उनका हमको क्या करना है, संरक्षण करना है, उनको हमको सुरक्षा प्रदान करनी है, ठीक है। इसके तहत कौन कौन सी स्कीम्स हैं, मरीन पार्क है, सी आर जेड है, schemes against oil spills. Oil spills क्या होती है, जो भी हमारी पानी के अंदर जो भी हमारी है ना बड़ी बड़ी जो है ना बोट्स एंड ऑल चलती है, तो उसके अंदर हम ऑयल को ट्रांसपोर्ट करते हैं, कुछ इंपोर्ट करते हैं नेशंस, कुछ ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो जो ओशंस है वहाँ पे वो ऑयल जो है वो लीक हो जाता है वहाँ से, तो ऑयल अगर लीक हो जाएगा बोट्स एंड ऑल से, तो वो है ना फिर ऑयल जो है वो तेल जो है वो कहाँ पे जाएगा, पानी के अंदर जाएगा। अब ऑयल जो है वो पानी के अंदर मिल जाएगा, फिर ऑयल जो पानी में रहने वाली जो स्पीशीज़ है, जो जानवर हैं, वो क्या करेंगे, उस ऑयल को लेंगे अपने अंदर, कंज्यूम करेंगे पानी के साथ साथ, तो उनके अंदर बीमारियां होंगी। फिर जो मरीन रिसोर्सेज को जो है ना लोग कंज्यूम करते हैं, जो ह्यूमन बीइंग कंज्यूम करते हैं, वो उनको खाएंगे तो उनके अंदर फिर वो बीमारियां आएंगी, ठीक है। तो हमको क्या करना है, ऑयल स्पिल, ऑयल स्पिल जो है उसको भी है ना कंट्रोल करने की कोशिश करनी है, ठीक है। क्योंकि अगर एक बार ऑयल स्पिल हो जाता है तो फिर उसको हम मेंटेन करने में हमको काफ़ी साल लग जाते हैं, क्योंकि अगर पानी में ऑयल गिर गया तो फिर उनको हम अलग अलग नहीं कर पाएंगे, तो उस बहुत टाइम लग जाएगा फिर उसको है ना सेग्रीगेट करने के लिए, सेपरेट करने के लिए, ठीक है। तो ये बात करता है आपका गोल फोर्टीन के जो बिलो है ना लाइफ, लाइफ बिलो वाटर जो है उसको हमको क्या करना है, सुरक्षा प्रदान करनी है, संरक्षण प्रदान करना है, ठीक है।
फिफ्टीन वाला जो गोल है वो क्या बात करता है, भूमि संरक्षण और जैव विविधता की। किसकी बात करता है, protect, restore and promote sustainable use of terrestrial ecosystem, sustainably manage forest, combat desertification. ठीक है, भूमि संरक्षण करना है और जैव विविधता पर हमको ध्यान देना है। ठीक है, इसके लिए क्या है, इसके लिए आपका एनएपीसीसी यानी कि national action plan on climate change, आपका ये एक है ना एक्शन है, आपका एक प्लान है जो कि क्लाइमेट चेंज के लिए काम करता है। प्रोजेक्ट टाइगर है, प्रोजेक्ट एलिफेंट है, यानी कि लाइफ ऑन लैंड। फोर्टीन्थ बात करता था किसकी, लाइफ बिलो वाटर, पानी के अंदर जो भी आपके रिसोर्सेज हैं, जो भी आपके है ना मरीन जीव हैं, उनको हमको क्या करना है, संरक्षण एंड सुरक्षा प्रदान करनी है। फोर्टी फिफ्टीन वाला फिफ्टींथ जो गोल है वो बात करता है लाइफ ऑन लैंड की, कि भाई ज़मीन के ऊपर, टेरेस्ट्रियल लैंड के ऊपर जो भी आपके है ना रिसोर्सेज हैं, हमको उनको सुरक्षा एंड संरक्षण प्रदान करना है। ठीक है, इसके लिए आपका एयर एक्ट है, वाटर एक्ट है, बायोस्फीयर रिजर्वियर्स हैं, इन सब के तहत हम क्या करते हैं, लाइफ ऑन लैंड को इंश्योर करके रखते हैं। ठीक है, सिक्सटीन्थ वाला गोल जो है आपका सेकंड लास्ट गोल है, जो बात करता है सबके लिए न्याय और समावेशी संस्थाएं, यानी कि promote peaceful and inclusive societies for sustainable development, provide access to justice, accountable and institutions. हमको क्या करना है, जो जस्टिस है उसको हमको प्रिवेल करके रखना है, पीस एंड जस्टिस होना चाहिए सोसाइटी में। भाई सारा कुछ डेवलपमेंट हो रहा है, एनवायरनमेंट भी अच्छा है, लोगों की हेल्थ भी अच्छी है, पॉवर्टी भी नहीं है, हंगर भी नहीं है, एजुकेशन भी अच्छी है, है ना, मैन और विमेन में इक्वलिटी भी है, ऐसा कुछ भी ख़राब चीज़ नहीं है। ठीक है, लेकिन ये सब कुछ तभी पॉसिबल है जब सोसाइटी में पीस होगा और जस्टिस होगा। ठीक है, अगर ये सारी चीज़ें हैं किसी देश के अंदर, लेकिन उस देश का फिर भी डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा अगर वहाँ पे प्रॉपर पीस नहीं है, शांति नहीं है, जस्टिस नहीं है, न्याय नहीं है। ठीक है, तो जस्टिस और जो शांति है, पीस और जो जस्टिस है, ये दोनों एक देश में होने चाहिए उसके डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, इसके लिए हमारे पास में स्पीडी जस्टिस का प्रोविजन है, है ना, आपका जैन अदालत है, लोक अदालत है, जन सुनवाई है, रिड्यूस करप्शन एक्ट है, इन त-, इन सब के तहत हम पीस को और जस्टिस को इंश्योर कर सकते हैं। लोक अदालत क्या है, जहाँ पे हमारे पास में जुडिशरी प्रोवाइड करी गई है। जन सुनवाई क्या है, जन सुनवाई आपके लोकल लेवल पे कुछ मीटिंग्स होती है जहाँ पे जो भी गवर्नमेंट हमारे लिए काम करती है, जो भी हमारे लिए स्कीम पॉलिसीज वगैरह बनाती है, उसके ऊपर हम क्या करते हैं, हम डिस्कशन करते हैं कि भाई गवर्नमेंट ने अगर ये ये स्कीम हमारे लिए बनाई है तो वो क्या हमको फ़ायदा दे रही है क्या, अगर नुकसान दे रही है तो फिर हम गवर्नमेंट के लिए है ना उन स्कीम्स के अगेंस्ट हम है ना आवाज़ उठा, उठाते हैं और गवर्नमेंट को कहते हैं कि भाई जो भी आपने स्कीम पॉलिसीज़ बनाई है उससे हमको कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा है, हमको कुछ भी बेनिफिट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये जन सुनवाई जो है वो आपके लोकल लेवल पे मीटिंग्स जो होती है गवर्नमेंट को चेक करने के लिए कि भाई गवर्नमेंट अपना काम सही तरीके से कर रही है या फिर नहीं कर रही है, तो उसके लिए आती है आपकी जन सुनवाई। ठीक है, स्पीडी जस्टिस क्या है, स्पीडी जस्टिस है कि भाई जैसे अगर हमारे कोर्ट के अंदर, हमारे जुडिशरी में काफ़ी सारे जो केसेज है वो है ना पेंडिंग है, तो एक केस को अगर चल रहा है तो उसको काफ़ी सालों लग जाते हैं उसको कंप्लीट होने के लिए। तो हमको स्पीडी जस्टिस को इंश्योर करना है कि जो भी आपको है ना जस्टिस मिल सके वो जल्दी तुरंत मिल सके। ऐसा नहीं है कि अगर कोई क्राइम आज हुआ है तो उसका पाँच साल बाद, दस साल बाद उसके लिए कोई सज़ा मिल रही है। स्पीडी जस्टिस होना चाहिए, फास्ट जस्टिस होना चाहिए, ठीक है। तो हम इन सबसे ही क्या कर सकते हैं, पीस को और जस्टिस को, न्याय को और है ना जस्टिस को क्या कर सकते हैं, शांति को और न्याय को इंश्योर कर सकते हैं, ठीक है। और हमारा जो लास्ट गोल है वो है हमारा सेवनटीन्थ गोल, जो कि बात करता है strengthen the means of implementation and promote global partnership. वैश्विक जिम्मेदारी एवं साझेदारी को हमको इंश्योर करना है, प्रमोट करना है, यानी कि ग्लोबल पार्टनरशिप को हमको प्रमोट करना है। जो हमने एट्थ गोल पढ़ा था ना मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के अंदर, लास्ट वाला प्रमोट ग्लोबल पार्टनरशिप, वो सेवनटीन्थ गोल जो है SDG गोल के अंदर वो सेम है दोनों, ठीक है। बात क्या करते हैं, बात करते हैं कि हमको ग्लोबल पार्टनरशिप को इंश्योर करके रखना है, सभी देशों को क्या करना है, एक साथ में कोऑपरेट करके आगे बढ़ना है, सबका एक साथ में डेवलपमेंट होना चाहिए, ग्रोथ होनी चाहिए, ठीक है। जिसके अंदर आपकी स्कीम्स हैं like international efforts like Paris deal, ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ये सारी आपकी स्कीम्स है जो कि इंश्योर करती है ग्लोबल पार्टनरशिप को, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की क्लास जहाँ पे हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करी है और हमने मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स की बात करी है, ठीक है। Sustainable development goals and millennium development goals की बात करी है। आपको इसके कितने गोल्स हैं, कितने टारगेट हैं, क्या इसकी टाइमलाइन है, उन सबको लर्न करके रखना है, जो भी फैक्ट याद करने वाली चीज़ें हैं, ठीक है। और जो भी आपके गोल्स दिए हुए हैं, मिलेनियम डेवलपमेंट में आपके 8 गोल्स हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में आपके 17 गोल्स हैं, तो जितने भी गोल्स मैंने आपको बताए हैं उनको तो आपको रटने ही पड़ेंगे, याद ही करने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो ये थी हमारी है ना first class people development environment की। I hope आपको समझ में आई होगी। अगर फिर भी कुछ डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you.